नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर अमरीश खारी आपका अपने यूट्यूब चैनल डॉक्टर खारी पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे होम्योपैथिक मेडिसिन lycopodium के पेट के रोगों के बारे में। दोस्तों, lycopodium पेट से रिलेटेड काफ़ी सारी बीमारियों में काम आती है। डाइजेशन में जो भी प्रॉब्लम आती है, जैसे गैस का बनना, एसिडिटी ज़्यादा बनना या फिर पेशेंट को कई बार कॉन्स्टिपेशन और डायरिया भी हो जाना। दोस्तों, होम्योपैथी में पेशेंट के रोग के साथ साथ माइंड सिम्टम्स भी देखा जाते हैं कि पेशेंट के माइंड सिम्टम्स क्या होते हैं। lycopodium मेडिसिन उन पेशेंट्स में ज़्यादा असरदार रहती है जिन पेशेंट्स के अंदर लैक ऑफ कॉन्फिडेंस रहता है, यानी कॉन्फिडेंस की कमी रहती है। पेशेंट अपनी योग्यता पर शक करता है। पेशेंट लोभी, कंजूस और लड़ाकू होता है। दोस्तों, जो पेशेंट का शारीरिक विकास होता है वो बहुत कम रहता है, यानी पेशेंट दुबला पतला कमज़ोर दिखने में होता है, लेकिन पेशेंट मेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग रहता है, यानी इंटेलिजेंट होता है। दोस्तों, वैसे तो पेशेंट अकेला रहना पसंद करता है, चुप रहना पसंद करता है, लेकिन कई बार उसे अकेलापन भी सहन नहीं हो पाता है। पेशेंट बहुत इमोशनल होता है, किसी भी बात से झट से रो देता है। दोस्तों, जानते हैं कि lycopodium के पेट के सिम्टम्स क्या होते हैं। lycopodium के पेशेंट में पेट के निचले हिस्से की तरफ गैस ज़्यादा बनती है। थोड़ा सा खाना खाते ही रोगी का पेट फूलने लगता है। पेशेंट के पेट में गुड़गुड़ की आवाज़ बनी रहती है। पेट में ऐसा लगता है कि जैसे हवा घूम रही हो। पेशेंट को हवा यानी गैस की गुड़गुड़ाहट विशेष तौर पर बड़ी आंत यानी लार्ज इंटेस्टाइन के ऊपरी हिस्से में पाई जाती है। दोस्तों, पेशेंट को गैस में जो सिम्टम्स देखने को मिलता है वो ये होता है कि गैस दाईं तरफ से बननी शुरू होती है और बाईं तरफ जाके अटक जाती है। दोस्तों, रोगी को खाना खाने के बाद अक्सर गैस के सिम्टम्स आते हैं। दोस्तों, अगर बात की जाए एसिडिटी की तो एसिडिटी भी थोड़ा सा खाना खाते ही बनने लगती है। रोगी को थोड़ा सा खाना खाते ही पेट में बेचैनी बननी शुरू हो जाती है, पेट में एसिड बनना शुरू हो जाता है। दोस्तों, इन सब परेशानी होने के बाद भी रोगी को भूख बहुत ज़्यादा लगती है। अक्सर एसिड बनाने वाली चीज़ें जैसे सोयाबीन, पत्ता गोभी से एसिडिटी पेशेंट को बनती है। रोगी का रोटी खाने का मन नहीं करता है। रोगी मीठी चीज़ें खाने में पसंद करता है। भोजन उसे खट्टा लगता है, खट्टी डकारें आती हैं। पेशेंट का डाइजेशन कमज़ोर रहता है। रात को कई बार पेशेंट को भूख लगती है, जिसके बाद उसे नींद नहीं आती। खाना खाने के बाद आमाशय में दबाव महसूस होता है। रात को पेशेंट को हिचकी आती है, जलन महसूस होती है, डकारें आती हैं।
रोगी को एसिडिटी बनने के बाद भी, गैस बनने के बाद भी उसे गर्म भोजन और गर्म चीज़ें खाना पसंद रहती है। रोगी को एसिडिटी डाइजेशन सिस्टम में ऊपर से नीचे की तरफ जाती हुई महसूस होती है। लीवर में छूने से पेशेंट को दर्द होता है। कई बार रोगी को हर्निया भी हो जाता है। lycopodium के पेशेंट को लीवर में जलन और रूखापन महसूस होता है। पेशेंट को कभी-कभी डायरिया हो जाता है, यानी दस्त लग जाते हैं। रोगी को कब्ज हो जाती है, जिसमें कभी-कभी मल कठोर हो जाता है, एनल पेन होता है, यानी एनल रीजन मलद्वार पर दर्द महसूस होता है। पेशेंट को रात के समय पेशाब ज़्यादा आता है। पेशाब करने से पहले पीठ में दर्द होता है। पेशाब करने के लिए पेशेंट को जोर लगाना पड़ता है। दोस्तों, अगर आपको एसिडिटी और गैस में ये सिम्टम्स नज़र आ रहे हो, जहां एसिडिटी छाती और पेट में महसूस हो रही हो, साथ ही दोस्तों थोड़ा सा खाना खाते ही अगर आपको पेट में गैस बनने की शिकायत बनी रहती हो तो आप अपने डॉक्टर की सलाह लेकर इस दवाई का सेवन ज़रूर करें। बिना डॉक्टर की सलाह के इस दवाई को नहीं खाना चाहिए, या फिर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर आप मुझसे भी सलाह ले सकते हैं।